हेलो दोस्तो स्वागत करता हूं आपके अपनी यूटूब चैनल में तो दोस्तो इस वीडियो में के मेश्ट्री कलास 12 के चैप्टर नमर 7 इस अधियाय का अबजेक्टिव कोशन लाया हूं दोस्तो इसे पहले हम 33 कोशन कराये थे इस अधियाय का और इस अधियाय से आपके बोर्ड इकजम में हरे एक बार अधिक से अधिक कोशन पूछता थो इस वीडियो को अप लोक अंद तक देखेगा और देखे सारा कोशन आपके बोर्ड इकजम में पूछा गया तो इस वीडियो को हंद तक. आज ज़रूर देखिए गा देखिया पहला कोशन यु cierirdis n o को स्थीत रहेगा उसमें हाइड्रोजन बंद पाया जाता है ठीक है और जिसमें नहीं होगा उसमें नहीं पाया जाता है तो इसमें यह नहीं है तो इसमें पाया जाता है तो इसमें पाया जाता है तो यह तीनों में पाया जाता है ठीक है अगला कोशन कर बढ़ते हैं और दोस्तों कल एक कोशन बताया था कोशन मिश्टेक से गलती हो गया था बताया थे ओलियम का सूत्र ठीक है ओलियम का सूत्र उसमे औप्सन नमर बी लगा दिये थे इसका राइट अंसर ऐस्ट आLLियम का सुद्र एच्टू एसटू ओसे वन होटा है ठीक है हम मार दिये थे क्या मार दिये थे टिए च्टू एस ओफूर सबसे कम भास्मिक है सबसे कम भास्मिक कौन है तो इसमें आपका Ni3 हो जाएगा Ni3 अप्शन नमर ए हो जाएगा सलफायड इसका समारन क्या दता है फिर उत्पलवन बीधी के दौरा देख सकते हैं वर्ग संतलिया होती है बलवो में भरने है तो उत्कृष्ट गेस कौन है तो यह आपका आर्ग van ने कौन है आरे आर ठीक है चलिए अगला oso सूर कोria कोर बढ़ते हैं कि exhaust क्विश्ञ और oxygen की साथ मिलाकर ले जाते है कूंसि और गयास लेकर जाते हijn तो कर जाते हैं ठीक है ऑक्सीजन के साथ सरवाधिक विशरण शमता पाए जाती है तो हिलिय standing में पाए जाती हैं याद रखेगा है काम काम Sm twitter किम सुर्ण हो जाएगा सिर्ण नेश्ट प्रेशन के बढ़ते हैं देखें क्या है निमन में सरवाधिक आयनन बीभव किसका है किसका आयनन बीभव है अधिक तो यह फोस्फोरस एनिपी हो जाएगा ठीक है चलिए अगला कोशन अल्टू ओधिरी एक ओक्साइड है एक ओक्साइड है तो यह धर्मी है क्या ह वह धर्मी बायू का मुखब्यव कोन है बायू का मुखब्यव कोन है तो इसमें CO2 N2 और O2 आ जाएगा याद रखेगा CO2 N2 और O2 चलिए अगला कोशन ने पी और वाइटल का आकार होता है काफी इंपोर्टेंट है और बहुत बार पूछा गया है पी और वाइटल का आका में बनने वाला उत्पाद उत्पाद है कौन है तो याद रखेगा यह अप्सन नमर आपका सी दियागा है SF6 यही है ठीक है पूछता है यह कोशन इस बार के लिए इंपोर्टेंट है अमल राज एक मिसरन है अमल राज एक मिसरन है 3HCL ratio दिया है एक HNO3 option नमर यह हो जाएग हीरे में कार्वन का संकरन कितना है हीरे में कार्वन का संकरन कितना होता है याद रखेगा हीरे में कार्वन का संकरन SP3 होता है याद रखेगा आरगन एक गैस है या एक परमानमिक है याद रखेगा आरगन एक गैस है या एक परमानमिक होता है एलमूनियम की ऑक्सीकरन अवस्था पलस्तीन होता नोबूल गैस होते हैं तो नोबूल गैस याद रखेगा यह आपका एक प्रमानविक होते हैं नोबूल गैस चलिए अगला कोशन के पर बढ़ते हैं देखिए सम्मुद्र जल में पाए जाने वाला तत्व कौन है आयोडीन करबन ही कि यूगिक में तत्व उपस्थित होना चाहिए करबन में चाहिए इस होती होती है तो रेखिया होती है में रही किसा इंट मेंसे क्या सही नहीं है तो सीक से पीपी सिंगल बॉंड होता है यह दिया गया नहीं है अगला है आपका सबसे प्रवल अमले कौन है सबसे प्रवल अमले कौन है तो भी आई 3 हो जाएगा ओप्सन मड़ी SF6 में सलफर का ओक्सीकर नवस्था के दिना है तो याद रखेगा पलस्षो हो जाएगा अगला है PCL5 का आकार होता है PCL5 का आकार trigonal bipyramidal होता है याद रखेगा trigonal bipyramidal निमलिकीत में से कौन P-Valock का तत्व P-Valock का तत्व नहीं है तो magnesium नहीं है mg चलिए अगला है देखें निमलिकीत में से किसका बंधन कौन सबसे अधीक है सबसे अधीक है बंधन कौन किसका BF3 का ammonia gas copper sulfate के गोल से प्रवाइद करने पर गहरा निला रंग उत्पन होता है गहरे निले रंग का अनुसूत्र क्या हो जाएगा इस गहरे निले रंग का अनुसूत्र क्या हो जाएगा तो इसका अनुसूत्र CUNH3 होल 4 SO4 हो जाएगा option नमर आपका A नमर राइट अंसर हो जाएगा ठीक है और देखें अगला कोशन आपका किस योगे काद्वी धुर्ब आगुर्ण सबसे अधीक है किस योगे काद्वी धुर्ब आगुर्ण सबसे अधीक है तो HF याद रखेगा option नमर एक किसका अनुसूम्ब की है आगुर्ण अधीक है तो याद रखेगा यह आपका O2 मैनस का हो जाएगा option नमर D हो जाएगा राइट अंसर अगला है संद्र HNO3 में कौन सीख धातू और किरिया सील हो जाता है याद रखेगा संद्र HNO3 में जो यह आपका PV है यह और किरिया सील हो जाता है अगला question है देखे क्या है NA2S2O3 पलस I2 और देखे यहाँ पर खाले अस्तान छोड़ दिया है इसके बाद पलस में NI इस पर तीकर याई के जगह क्या भरा जाएगा तो सही हो जाएगा यह रियक्शन तो आपको वीडियो कैसा लगा कोमेंट बॉक्स में बताएगा और वीडियो को लाइक कर दीजेगा और चैनल पर नहीं चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा उसके बाद हम चैप्टर नमर आठमा डी अब बलवा के तत्म का अब्जेक्टिव कोशन लेकर आएगे ठीक है और कोशन बेंक भी कराएगे तो चलिए फिर मिलते हैं नए वीडियो में आपके साथ